नज़र को दुख नज़र आते हैं मगर इस नज़र को कहीं सुख भी दिखते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. यह है सीरीज़ अपने हिंदी साहित्य इतिहास की। इसमें कुछ विशेष महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन किया है। और साथियों, जैसे ही रीट का ऑफिशियल जो भी पाठ्यक्रम निर्धारित होना है, कुछ जो भी जुड़ना है थोड़ा बहुत, वो ऑफिशियल नोटिस आते ही रीट की भी वापस बिल्कुल व्यवस्थित तरीके से क्लासेज है जो स्टार्ट कर दी जाएगी। अभी मई में जो फ़र्स्ट ग्रेड का संस्कृत विभाग वाला पेपर होना है उसका रिवीजन चल रहा है, तो जल्दी जैसे पाठ्यक्रम आता है उसकी भी क्लासेज नियमित रूप से प्रारंभ कर दी जाएगी। चलिए प्रारंभ करते हैं और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सभी ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि और साथी भी जुड़ सके।
किस वैष्णव आचार्य का एक नाम आनंद तीर्थ भी है? तो श्री मध्वाचार्य का हमें एक नाम आनंद तीर्थ भी मिलता है। दूसरा प्रश्न, रामावत संप्रदाय की सबसे पहली और सबसे प्रधान गद्दी गलता में किसने स्थापित की? तो अनंतानंद जी के शिष्य कृष्णदास पयहारी ने रामावत या रामानंद संप्रदाय की सबसे पहली और सबसे प्रधान जो गद्दी है वो गलता में स्थापित की थी। तीसरा प्रश्न है, उत्तर तोताद्री किसे कहते हैं? तो गलता जी को ही उत्तर तोताद्री कहा जाता है। अगला प्रश्न, किस संप्रदाय के लोग वैरागी नाम से प्रसिद्ध है? तो रामानंद कहें या फिर रामावत कहें, ये रामानंद या रामावत संप्रदाय के जो लोग हैं वो वैरागी नाम से प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न, तपसी शाखा की स्थापना किसने की थी? तो तपसी शाखा की जो स्थापना करने वाले थे वो थे कृष्णदास पयहारी के शिष्य किलेदास। किसने की थी? किलेदास ने। और शिष्य किसके थे ये? कृष्णदास पयहारी के। अगला प्रश्न, कहाँ जाइए हो धरी लागो रंग, मेरो चंचल मन भयो। पंक्ति किसकी है? रामानंद की है ये पंक्ति, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, रसिक संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। तो रसिक संप्रदाय के प्रवर्तक हैं अग्रदास जी, जिनकी जो प्रधान गद्दी है प्रमुख रेवासा सीकर के पास में। और अग्रदास जी अग्र अली नाम से भी रचना किया करते थे, जो कल वाली सीरीज में हमने प्रश्न संकलित किया था। कुंडल ललित कपोल जुगल अस परम सुदेशा, तिनको निरखी प्रकाश लजत राकेश दिनेशा, मुख पंकज के निकट मनो अली छोन छाए। पंक्तियाँ किसकी है? अग्रदास जी की, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न, सत्यवती कथा, भरत मिलाप और अंगद पेज, इनके रचयिता कौन है? ईश्वरदास। ईश्वरदास की ये कृतियाँ सत्यवती कथा, भरत मिलाप और अंगद पेज। अगला प्रश्न, नाभादास कृत भक्तमाल की टीका किसने लिखी? प्रिया दास ने। अगला प्रश्न, अवधपुरी की शोभा जैसी कहीं नहीं सकई शेष श्रुति तैसी, पंक्तियाँ किसकी है? नाभादास की ये पंक्तियाँ हैं। अवधपुरी की शोभा जैसी, ध्यान रखिएगा। कबीर कानी सखी नहीं वर्णाश्रम दृष्टि, वर्णाश्रम सट दर्शनी, कबीर के संदर्भ में ये पंक्तियाँ किसकी है? तो नाभादास की है ये, भक्तमाल से। कबीर नाम आने की वजह से ये ना कहें, समझ लें कि ये कबीर की पंक्तियाँ हैं। ये कबीर कानी सखी नहीं वर्णाश्रम सट दर्शनी, ये पंक्तियाँ हैं नाभादास की और भक्तमाल से। अगला प्रश्न, राम भक्ति शाखा के अंतर्गत स्वसुखी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो राम भक्ति शाखा के अंदर जो स्वसुखी संप्रदाय था उसकी स्थापना करने वाले थे रामचरण दास जी, और इसके अंदर पत्नी भाव की उपासना की जाती है। और दूसरा जो संप्रदाय था इसी से जुड़ा संबंधित राम भक्ति शाखा के अंतर्गत किसने सखी भाव की उपासना चलाकर तत्सुखी संप्रदाय की स्थापना की थी? तो जीवाराम ने की थी तत्सुखी संप्रदाय की, और रामचरण दास ने की थी स्वसुखी संप्रदाय की। स्वसुखी संप्रदाय के अंदर पत्नी भाव की उपासना की जाती है, जबकि तत्सुखी संप्रदाय के अंदर सखी भाव की उपासना की जाती है। आगे बढ़ते हैं, किस ग्रंथ के संदर्भ में ये कहा जाता है कि केशव ने उसे एक रात में रच डाला था? इसका जो रचना है वो एक रात के अंदर ही कर दी थी। तो रामचंद्रिका के विषय में ये कहा जाता है। और केशव की जो प्रमुख रचनाएं वो भी देख लेते हैं, कई बार पूछी गई है। कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, विज्ञान गीता, रतन बावनी और जहांगीर जसचंद्रिका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रामचंद्रिका की मुख्य विशेषता है, तो रामचंद्रिका जो इसकी रचना है इनकी मुख्य विशेषता यह है नाटकीय संवाद योजना और छंद विविधता प्रमुख विशेषता है रामचंद्रिका की। अगला प्रश्न, गोसाई चरित के रचयिता हैं बेनी माधव दास। गोसाई चरित के रचयिता कौन है? बेनी माधव दास। आगे बढ़ते हैं, कुछ कथन है विशेष बहुत महत्वपूर्ण है। निर्गुण धारा के संतों की वाणी में किस प्रकार लोक धर्म की अवहेलना छिपी हुई थी? सगुण धारा के भारतीय पद्धति के भक्तों में कबीर, दादू आदि के लोग विरोध स्वरूप को, यदि इनके विरोध स्वरूप किसी ने पहचाना है तो वो कौन थे? गोस्वामी जी। ये पंक्तियाँ किसकी है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की।
अगला प्रश्न, हिंदी काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी जी ने यानी तुलसीदास जी ने अपना ऊंचा आसन प्रतिष्ठित किया है। यह उच्चता और किसी को प्राप्त नहीं, यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। अगला प्रश्न, रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तो रामचरितमानस के अंदर सात कांड हैं। कौन कौन से हैं देख लें आप। पहला बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये सात कांड मिलते रामचरित मानस के अंदर। तुलसी गंग दुओ भये सुकविन के सरदार, इनके काव्य में मिली भाषा विविध प्रकार। ये पंक्तियाँ किसकी है? भिखारी दास की। भिखारी दास कहते हैं कि तुलसी गंग दुओ इन ये कवि सुकवियों के सरदार हैं ये, और इनके काव्य में भाषा जो वो विविध प्रकार की मिली है। अगला प्रश्न है, कविता करके तुलसी न लसे, कविता पा लसी तुलसी की काव्य कला। ये कथन किसका है? इस प्रश्न का उत्तर है जो आपको कमेंट करके कमेंट के अंदर लिखना है। तीसरा प्रश्न, तुलसीदास के रामचरितमानस के पहले टीकाकार कौन है? तो अयोध्या के महंत बाबा रामचरण दास जो है वो तुलसीदास की जो रामचरितमानस रचना है, कृति है, उसके पहले टीकाकार थे। अगला प्रश्न, हिंदी प्रदेश में राम भक्ति आंदोलन का केंद्र था अयोध्या। हिंदी प्रदेश में राम भक्ति आंदोलन का केंद्र कौन सा था? अयोध्या। कई बार नेट में आएगी ये प्रश्न है, फ़र्स्ट ग्रेड में, nvs, kvs में पूरी संभावना है इनके आने की। तुलसी ने किस उद्देश्य से राम की जीवन गाथा की रचना की थी? तो लोकहित के उद्देश्य से ही राम की जीवन गाथा की रचना की थी। अगला प्रश्न, राम भक्ति मार्ग में दाम्पत्य मूलक उपासना को लेकर चलने वाली श्रृंगारी भावना के प्रवर्तक कौन थे? अग्रदास। इस प्रश्न को मैंने पहले भी संकलित किया था पिछले वीडियो में, लेकिन प्रश्न की थोड़ी सी भाषा परिवर्तन हो गई है, ध्यान रखना। राम भक्ति मार्ग में दाम्पत्य मूलक उपासना को लेकर चलने वाली श्रृंगारी भावना के प्रवर्तक अग्रदास, जो अग्रली नाम से भी जानकी जी की सखी के रूप में रचना किया करते थे। अगला, तुलसीदास को वेद वेदांग, दर्शन, इतिहास, पुराण में पारंगत किसने बताया था? शेष सनातन ने बताया था। चार विकल्प में तीन कुछ और और एक ये हो तो शेष सनातन उत्तर होगा। हनुमान जी की आरती के रचयिता कौन है जो हम गाया करते हैं? रामानंद। अगला, तुलसी किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे? विशिष्टा द्वैतवाद के।
अगला प्रश्न, तुलसीदास का संबंध किस आचार्य परंपरा से है? तो रामानंदी आचार्य परंपरा से तुलसीदास का जो संबंध है। अगला प्रश्न, लाभ कहाँ मानुष तन पाए, सुर दुर्लभ तनु धनी न भेजे, हरि मद अभिमान गवाए। पंक्तियाँ किसकी है? तुलसीदास जी की। कुछ और विशेष पंक्तियाँ तुलसीदास जी की, वो भी आप सुन लीजिए कि विनय नय मानत जल्दी जड़ गए, तीनी दिन बीती, और बोले राम सकोप सब भये, बिनु होई न प्रीति। ऐसे ही आपने ये कई बार सुना होगा, पर हित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिभाई। ये भी सुना होगा, बिनु पद चले सुने बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना। दूत कहो अवधूत कहो रजपूत कहो कहो कहो। ये भी राम को गुलाम नाम राम बोला राख्यो राम। ये पंक्ति अभी ईसन के ईस महाराजन के महाराज, देवन के देव देव प्राण हो के प्राण हो। ये पंक्तियाँ भी तुलसीदास जी की है। ये भी आपने कई बार सुनी होगी कि कीर्ति भनिति भूति भली सोही, सुरसरी सम सब कहें हित होई। तो ये सभी पंक्तियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण हैं तुलसीदास जी संबंधित। तो इसी के साथ राम भक्ति काव्य धारा से संबंधित सारे प्रश्न जो महत्वपूर्ण बनते हैं परीक्षा में आ सकते हैं, उनका संकलन किया है हमने। अब आगे अगले वीडियो में कृष्ण भक्ति काव्य से जुड़े हुए प्रश्न। पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं आप और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो कोने में जो रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब, उसको क्लिक कर लें और घंटे के निशान को दबा लें ताकि जब भी हम नए वीडियो डालें उनकी भी सूचना आपको मिलती रहे। हम यकीनन आपको श्रेष्ठ से श्रेष्ठ मैटर देंगे और लगभग सारा मैटर फ़र्स्ट ग्रेड का करवाया जा चुका है, इनसे बाहर कुछ नहीं आने वाला। सारे वीडियो जो कुछ थोड़ा बहुत बचा है वो करवा देंगे। तो आप भी प्रयास कीजिए अपने इस परिवार को श्रेष्ठ बनाने का और ज़्यादा लोगों को जोड़ने का।